तो यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2024 बहुत ज़्यादा करीब है और ऐसे में बहुत सारे विद्यार्थियों का हमारे पास कमेंट आ रहा है कि सर हम लोगों का बोर्ड एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा नज़दीक है और समय भी बहुत कम बचा हुआ है। ऐसे कम समय में हम किस तरीके से अपनी तैयारी करें, मतलब कौन सी चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करें जिससे हम अपने बोर्ड एग्ज़ाम 2024 में Physics और मैथ विषय में 95 प्लस स्कोर कर सकें। तो आज की इस क्लास में आप लोगों को हम बहुत ही सटीक तरीका बताने वाले हैं। आप सभी को पता है कि मैंने खुद Physics और मैथ विषय में 95 अंक प्राप्त किए हैं, तो आपको हम जो तरीका बताएंगे वो आपके भले के लिए ही होगा। आप इस छोटी सी क्लास को देख लीजिए और जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ इनका केवल मात्र आप 15 दिन पालन कर लीजिए। मेरी गारंटी है आप देखना बोर्ड पेपर देकर आएंगे तो आप कितना ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे, आप खुद कहेंगे कि हमको जो है इतने मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले देखिए, जैसे मैं आपको Physics और मैथ में 95 अंक प्राप्त करने का तरीका बता रहा हूँ, इसी तरीके से आप हर विषय में ये तरीका फॉलो करके 95 प्लस अंक ला सकते हैं। ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले मैथ और Physics विषय की, यहीं पर हम दो पर्टिकुलर विषय लेकर की बात कर रहे हैं, क्योंकि देखिए Physics और मैथ विषय, मैं आपको एक बात बता दूं कि किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी आप करिए, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी, अगर उस एग्ज़ाम में आपको अपना बेस्ट देना है, बेस्ट से बेस्ट करना है, तो सबसे पहले उस एग्ज़ाम के पेपर पैटर्न को समझना होगा। साथ ही में ठीक है, हमको ये चीज़ समझना होगा कि हम कम समय में किन चीज़ों पर फोकस करें। ठीक है, मान लीजिए हमारे पास समय कम है और हम बेफालतू की चीज़ें पढ़ रहे हैं जिनका कोई मतलब नहीं है, एग्ज़ाम में पता नहीं वो आए कि ना आए, कोई कंफर्म भी नहीं है। ठीक है, तो आप उस पर समय बर्बाद कर रहे हो, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ पर आप लोगों को हम वही चीज़ बताएंगे पढ़ने के लिए जिनसे पढ़ करके आपको शत प्रतिशत क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में मिलने मिलना है। ठीक है, जैसे आप सभी लोगों को हम सबसे पहले अगर बात बताएं, चाहे मैथ विषय में आपको नंबर प्राप्त करने हो, चाहे Physics विषय में नंबर आपको प्राप्त करने हो, तो बिना पढ़े तो नंबर मिलेंगे नहीं, ये तो एकदम तय है। ठीक है, अगर ऐसा कुछ आपको यूट्यूब पर मिल रहा है तो आप फिर समझ लीजिए एक तरीके से पागल बन रहे हैं, बिना पढ़े तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। अब मैथ और Physics विषय में अगर आपको 15 दिन में तैयारी करके अच्छे मार्क्स लाने हैं, क्योंकि आपके पास अब बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है, तो आप क्या कीजिए, देखिए नंबर एक अगर हम बात करें अनसॉल्व पेपर। अब आप कहेंगे कि अनसॉल्व पेपर हम कैसे सॉल्व करेंगे जब हमको चैप्टर नहीं आते हैं, इसलिए मैंने प्रत्येक चैप्टर की आपको वन शॉट क्लास दे रखी है और दे भी रहा हूँ। ठीक, आप इन दो चीज़ों का सबसे पहले आप पालन कीजिए। ठीक है, इस यहाँ पर भी अनसॉल्व पेपर और आपको क्या करना है, अनसॉल्व के बाद वन शॉट जो क्लासें मैं आपको दे रहा हूँ वो करना है। ठीक, ये दो चीज़ें आप केवल मतलब कर लीजिए अच्छे तरीके से, आपका पेपर ऐसे ही आसान हो जाएगा। आप खुद कहेंगे हमको Physics मैथ आने लगी। अब आप इसको भी धैर्य के साथ नहीं करना चाह रहे हैं और नंबर प्राप्त करना चाह रहे हैं तो मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, मैं तो कहूँगा कि सबसे पहले वन शॉट कीजिए, वन शॉट करने के बाद अनसॉल्व पेपर आपका अगर ऐसे ही ना सॉल्व हुआ तो बेकार है।
ठीक है, अनसॉल्व पेपर की भी प्लेलिस्ट बन गई है। अब हम यहाँ पर बात करें तो मैथ विषय में मैंने आपको बताया था कि आपका 100 मार्क्स का पेपर होता है। कितने मार्क्स का? 100 मार्क्स का। 100 मार्क्स में 5 नंबर वाले 50 नंबर के क्वेश्चन आते हैं और 8 मार्क्स वाले 24 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। सबसे ज़्यादा इन प्रश्नों पर फोकस कीजिए। आपके पास समय कम है और आप इस कम समय में अगर आप इन प्रश्नों पर ज़्यादा फोकस करते हैं, अब 5 मार्क्स वाले 8 मार्क्स वाले क्वेश्चन आते कौन से हैं ये जानने के लिए आप अनसॉल्व पेपर प्लेलिस्ट ओपन कर लीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा 5 नंबर में कौन से प्रश्न पूछे जा रहे हैं और 8 मार्क्स में कौन से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। ठीक, अगर इन पर आपने अच्छे से अभ्यास कर लिया, अच्छे से प्रैक्टिस कर ली, केवल अनसॉल्व पेपर से, मैं इतना बता रहा हूँ, केवल अनसॉल्व पेपर से, तो ये समझ लीजिए कि आपके 70-80 नंबर कहीं नहीं गए। और बाकी रही बात, अगर आप वन शॉट क्लास कर लेते हो तो वन शॉट में हर एक टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कराया जाता है, चैप्टर वाइज सोल्यूशन दिया जाता है। तो उसको करने के बाद आपका कोई चांसेस नहीं बनता कि आपका कोई प्रश्न बोर्ड एग्जाम में छूटेगा। इसलिए मैं कहूँगा, आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इन दो चीज़ों को सबसे पहले तैयार कीजिए, और अगर तैयार होंगी तो आपको कॉन्फिडेंस होगा कि हम पेपर बहुत अच्छा करके जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आगे बात करें Physics की, अगर बात करें तो Physics में भी यही हाल है। Physics में अगर हम देखें तो जो पेपर होता है वो आपका 70 मार्क्स का होता है। ठीक है, 70 मार्क्स का होता है, 30 नंबर का प्रैक्टिकल होता है। 70 मार्क्स में अगर हम बात करें तो 50 मार्क्स जो होते हैं वो आपके 3 नंबर और 5 नंबर वाले प्रश्न होते हैं। मैंने आपको बताया कि 3 नंबर और 5 नंबर में आपका केवल आता है न्यूमेरिकल। ठीक है, सबसे ज़्यादा फोकस करना है तो आपको न्यूमेरिकल्स पर, और उसके बाद नंबर 2 डेरिवेशन पर। अगर आपने इन दो चीज़ों पर अच्छे तरीके से फोकस कर लिया तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि जो छ-, इस मा-, छोटे क्वेश्चन आते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन, वो आप ऐसे कर ले जाएंगे। ठीक है, क्योंकि सारा नॉलेज आपका इसमें मिल जाता है, समझ रहे हो ना, सूत्र वगैरह वगैरह। तो मैंने आप सभी लोगों को हर एक चैप्टर के जितने महत्वपूर्ण सूत्र हैं उनको, और साथ ही में जितने महत्वपूर्ण आपके न्यूमेरिकल हैं, नई वाली एनसीईआरटी बुक से मैं सॉल्व करा रहा हूं, और साथ ही मैं अतिरिक्त प्रश्न लेकर भी आपको बता रहा हूं। तो आप उन क्लासों को कर लीजिए, और डेरिवेशन के मैंने तो प्लेलिस्ट आपको दे ही दी है। ठीक है, अनसॉल्व पेपर की भी प्लेलिस्ट दे दी है, उसको मैं आगे भी कंटिन्यू कर रहा हूँ। इस समय मैथ के सॉल्व करा रहा हूँ, अनसॉल्व भी आपको सॉल्व कराऊंगा, और वन शॉट क्लास आपकी चल रही है। इसके अतिरिक्त भैया आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर आप इधर उधर फिर भी चिंतित हैं तो आप इतना पढ़ने के बाद कोई भी प्रीवियस ईयर का पेपर उठाइए, आपको खुद ही लगेगा कि हाँ क्वेश्चन हमारे सॉल्व हो रहे हैं। ठीक है, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। अब बचे हुए समय में आप अगर इतना कर लेते हैं इधर उधर बिना भटके हुए, ठीक, ठीक है, तो आप ये समझ लीजिए कि आपका स्कोर बहुत ही बेस्ट जाने वाला है। आप 50 जगह से पढ़ाई करेंगे, इधर उधर भटकेंगे, इधर देखेंगे उधर देखेंगे, ऐसे पढ़ाई करें वैसे पढ़ाई करें, कुछ नहीं। आप अपने लक्ष्य पर लग जाइए और इतना तैयार करके केवल आपका मेन लक्ष्य ये है कि हम जो तैयारी किए हैं उस आधार पर कोई प्रीवियस ईयर पेपर उठाएं तो उसे सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। अगर आप इतना पढ़ने के बाद प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व कर रहे हो तो आपके अंदर क्षमता आ गई है अच्छे नंबर पाने की, समझ रहे हो ना। और खूब ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहिए, आपके मार्क्स आ जाएंगे 100%। ठीक, इसमें कोई भी द्विराय नहीं है। चलिए, उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी बात समझ में आई होगी। बाकी इन क्लासों का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप आराम से करिए। आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक, बढ़िया स्कोर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।